UKSSSC को लौटाई बारह भर्तियाँ, आदेश जारी। जी हाँ दोस्तों, दो साल पहले पेपर लीक प्रकरण के दौरान समूह ग की 22 भर्तियाँ दे दी थी राज्य लोक सेवा आयोग को। ये भर्तियाँ अब UKSSSC ही कराएगा। तो ये देखिए दोस्तों, तीन जनवरी 2024 का दोस्तों, यानी कि ये कल का है। और ये देखिए यहाँ पर ललित मोहन रयाल, अपर सचिव उत्तराखंड शासन सेवा में विषय उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि के अंतर्गत समूह ग के पदों को लोक सेवा आयोग की परिधि से बाहर किया जाना। तो ये देखिए दोस्तों, उपर्युक्त विषयक मुझे कहने का निर्देश हुआ है कि उत्तराखंड लोक सेवा आयोग कृत्यों का परिसीमन संशोधन विनियम 2022 के परिशिष्ट ख के माध्यम से उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि के अंतर्गत सम्मिलित समूह ग के पदों में से निम्नलिखित पदों को शासन द्वारा सम्यक विचारोपरांत उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि से बाहर किया जाने का निर्णय लिया गया। दोस्तों ये बारह भर्तियाँ हैं। पुलिस आरक्षी, अब दोस्तों जो नए कांस्टेबल की भर्ती निकलेगी ना, उसे दोस्तों UKSSSC ही कराएगा। और पेपर दोस्तों किस तरह का बनेगा, कुमाऊनी, गढ़वाली, जौनसारी बोली भाषा भी दोस्तों अब आपको पढ़नी होगी उसके लिए। जो अगली दोस्तों पटवारी लेखपाल की भर्ती होगी, ये भर्ती तो पूरी हो चुकी है। आने वाले समय में दोस्तों जब पटवारी लेखपाल की भर्ती आएगी उसे भी दोस्तों UKSSSC कराएगा। सहायक लेखाकार की भर्ती भी आने वाले समय में जो नई भर्ती होगी उसे भी UKSSSC कराएगा। अनुदेशक, कर्मशाला अनुदेशक, इसे भी दोस्तों UKSSSC कराएगा। स्केलर वन विभाग दोस्तों ये भी फॉरेस्ट गार्ड की तरह ही एक जॉब है, 2000 ग्रेड पे इसका भी है। और ये भर्ती भी दोस्तों निकलनी है, ये नया, नया विज्ञापन है, ये नया विज्ञापन दोस्तों इसका आएगा, ये भर्ती UKSSSC कराएगा। वैयक्तिक सहायक दोस्तों इसका विज्ञापन UKSSSC निकालेगा, अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की जॉब है। मत्स्य निरीक्षक UKSSSC निकालेगा। और मुख्य आरक्षी पुलिस दूरसंचार दोस्तों इसकी ये भर्ती दोस्तों UKSSSC ने ही इसका सपोज कराया था पेपर भी, इनकी ज्वाइनिंग भी हो गई है। आने वाले समय में जब नई भर्ती आएगी तो इसको यही कराएगा। वाहन चालक भर्ती UKSSSC की है। कनिष्ठ सहायक दोस्तों, कनिष्ठ सहायक की जो भी नई भर्ती आएगी आने वाले समय में, क्योंकि 500 के आसपास दोस्तों पद है और जो विज्ञापन आना है, बाकी दोस्तों तब तक जब विज्ञापन आएगा दोस्तों अप्रैल के बाद, तब तक आप मान सकते हैं कि ये पद 500 से लेकर 700 तक हो सकते हैं, 700 से ज़्यादा पद ये हो सकते हैं, क्योंकि दोस्तों UKSSSC अब अप्रैल के बाद दोस्तों विज्ञापन जहां तक है निकालेगा, क्योंकि मार्च तक के पास, मार्च तक आयोग के पास सब कुछ है। और वन आरक्षी दोस्तों जो नई भर्ती आएगी आने वाले समय फॉरेस्ट गार्ड की, बंदी रक्षक भर्ती दोस्तों इन्हें UKSSSC ही अब कराएगा। तो पुलिस कांस्टेबल के लिए दोस्तों जो जो अभ्यर्थी कमेंट बॉक्स में पूछते हैं, इसके अलावा मैसेज में पूछते हैं या कैसे भी पूछते हैं, फेसबुक पे पूछते हैं, कोई इंस्टाग्राम पे, तो दोस्तों अब आपको पता है कि भर्ती जो है ना पुलिस कांस्टेबल की, उसे दोस्तों कराएगा UKSSSC। अब भर्ती दोस्तों कब आएगी ये फिलहाल किसी को नहीं पता, जनवरी में भी आ सकती है, फरवरी में भी आ सकती है दोस्तों, फिलहाल कोई नहीं जानता है। लेकिन दोस्तों भर्ती जब भी आएगी, भर्ती एक दिन आनी है और आपको दोस्तों अभी से तैयारी करनी है। ये नहीं कि बार बार आप किसी से भी पूछे कि भर्ती कब आएगी, भर्ती कब आएगी, भर्ती कब आएगी। दोस्तों आप लोग लगे रहें, भर्ती आ जाएगी।
फिर दोस्तों फिर बहुत से अभ्यर्थी होते हैं क्योंकि सबकी नौकरी नहीं लगनी है, क्योंकि जितने पद होंगे उतने ही भरे जाएंगे और फॉर्म दोस्तों दो, दो ढाई लाख भरे जाएंगे, क्योंकि सबकी नौकरी नहीं लगती है। तो इसलिए दोस्तों ज़्यादा आप पूछा ना करें कि भर्ती ये कब आएगी, ये कब आएगी, लेकिन दोस्तों आप लोग अपनी तैयारी करें, सिलेक्शन निश्चित रूप से आपका होगा। और पुलिस कांस्टेबल दोस्तों वेटिंग लिस्ट निकल सकती है, वेटिंग लिस्ट से मिलेगा बेरोजगारों को फायदा। डीजीपी ने कहा कि पिछले दिनों कांस्टेबल और दरोगा भर्ती का प्रस्ताव भेजा गया था, लेकिन अब नई व्यवस्था के आधार पर इसे दोबारा भेजा जाएगा। इस बार वेटिंग लिस्ट का भी प्रावधान है और इस व्यवस्था से बेरोजगारों का फायदा मिलेगा। भर्ती होने के बाद बहुत से अभ्यर्थी दूसरी सेवाओं में चले जाते हैं, ऐसे में उनके स्थान पर पीछे रहे अभ्यर्थियों को मौका दिया जाएगा। दोस्तों बिल्कुल दिया जाना चाहिए और वेटिंग लिस्ट निकलनी चाहिए। दोस्तों अच्छी खबर है, वेटिंग लिस्ट निकल सकती है। करीब दोस्तों डेढ़ सौ से दो सौ अभ्यर्थी ने ज्वाइन नहीं किया था, उसके बाद कई अभ्यर्थी फिर वहां जाने के बाद एक एक महीने दो दो महीने ट्रेनिंग करके बाद करने के बाद वहां से छोड़कर आ गए थे। तो अब दोस्तों वेटिंग लिस्ट इसमें निकल सकती है। तो ये थी आज की जानकारी। बाकी नई कांस्टेबल भर्ती देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा है, पुलिस कांस्टेबल भर्ती UKSSSC ही दोस्तों कराएगा।